सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। पहला मैच आईपीएल का आरसीबी वर्सेस मुंबई इंडियंस हमें एक थ्रिलर मैच देखने मिला। एक परफेक्ट टी ट्वेंटी मैच जो एंड बॉल तक ले गया, जो आरसीबी दो विकेट से जीत गया। पिच की बात की जाए तो ये एक स्लो पिच था, इतना इजी नहीं था बॉल को हिट करना। आरसीबी ने टॉस जीता और बॉलिंग ली, बहुत ही अच्छा डिसीजन था। मुंबई इंडियंस ने 159 का टारगेट दिया। Credit goes to Harshal Patel. First over Harshal Patel का तेरह रन गया, बाकी तीन ओवर सिर्फ चौदह रन देके पाँच विकेट लिए। बहुत ही बढ़िया कटर्स, यॉर्कर, स्लो डिलीवरीज का यूज़ किया। परफेक्ट डेथ बॉलिंग। आरसीबी का बॉलिंग ये मैच में बहुत ही बढ़िया रहा, was a surprise. Siraj Jamieson ने भी बढ़िया बॉलिंग की, 22 एंड 27 रन दिए बस। मुंबई की बैटिंग की बात की जाए तो सिर्फ क्रिस लिन ने अच्छा खेला। आगे डिकॉक आएंगे तो क्रिस लिन को बाहर किया जा सकता है। मार्को जेंसन ने लास्ट ओवर काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, डेब्यू मैच था उनका। बाकी मुंबई इंडियंस लगातार फर्स्ट मैच हारे सिंस 2013। एबीडी की बात की जाए तो इनका finishing is always permanent. Four months के गैप के बाद इन्होंने क्रिकेट खेला, पर इनका कॉन्फिडेंस हमेशा सेम होता है। मैक्सवेल भी बढ़िया रहे विद विराट कोहली। विराट कोहली की बढ़िया captaincy to bring Harshal Patel instead of Saini was a great move. Second match की बात करेंगे तो C S K versus Delhi Capitals था। वानखेड़े का पिच था, बैटिंग पिच था, ग्राउंड भी छोटा है, ज़्यादा रन्स एक्सपेक्टेड था। टॉस जीता दिल्ली ने। Rishabh Pant as a captain खेल रहे ये सीज़न। सीएसके का ओपनिंग अच्छा नहीं हुआ। Middle order specially Suresh Raina was a plus point. हमें विंटेज रैना का बैटिंग देखने मिला। 54 रन्स किए रैना ने। Support from Moeen Ali, Sam Curran, और सैम करन ने लास्ट में फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी से की। अब रायडू का बैटिंग प्रॉब्लम हो जाता है बिकॉज वो कोई पिंच हिटर नहीं है। रायडू ओपनिंग या वन डाउन तक ही ठीक है। CSK can try Uthappa next match. Uthappa Gaikwad opening करेंगे तो ऑर्डर आगे का इस, इस तरह हो सकता है कि Plessis, Raina, Moeen, Dhoni, Sam, Jadeja. Now look at this batting order, बहुत ही बढ़िया है, स्टेबल ऑर्डर है। सीएसके ने 188 का टारगेट दिया, अच्छा टारगेट था। दिल्ली कैपिटल्स के ओपनर्स ने बढ़िया ओपनिंग की, 157 का पार्टनरशिप रहा। पृथ्वी शॉ और धवन ने एग्रेसिव बैटिंग की, दोनों ने हाफ सेंचुरी की। टारगेट चेस करना बहुत इजी हुआ। सीएसके की बॉलिंग कुछ खास नहीं थी। धोनी ने ड्यू फैक्टर बताया for the bad bowling. Deepak Chahar, Thakur, Sam Curran, इनके पास एबिलिटी तो है विकेट लेने की, जस्ट उनका एक दिन जो था वो ऑफ डे था। They can try Behrendorff जब वो अवेलेबल रहेंगे। मुंबई के लिए खेले थे वो लास्ट टाइम, उन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की थी। I think not last time, उससे भी पहले का सीज़न जो था। दिल्ली की तरफ से आवेश खान ने बढ़िया स्टार्ट किया।
रहाणे का बैटिंग ऑर्डर इनको ठीक करना चाहिए। उनको आप कभी नंबर तीन, कभी नंबर पाँच, दिस इज़ नॉट फेयर. वो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, उनका टैलेंट बढ़िया है, जस्ट उनको एक अच्छा बैटिंग पोजीशन देना चाहिए। दिल्ली ये मैच सात विकेट से आराम से जीत गया। थर्ड मैच की बात करेंगे तो Sunrisers Hyderabad versus Kolkata Knight Riders का था। टॉस जीता वार्नर ने और उन्होंने बॉलिंग की। केकेआर ने यहाँ पे अच्छा टारगेट सेट किया। क्रेडिट्स टू नीतीश राणा और राहुल त्रिपाठी, दोनों ने हाफ सेंचुरी की। नीतीश राणा ने एग्रेसिव बैटिंग की। दिनेश कार्तिक ने अच्छा फिनिशिंग किया एट द एंड. हैदराबाद की बॉलिंग हमेशा बेस्ट मानी जाती है, पर इस बार इतना खास नहीं था। फास्ट बॉलर्स ने ज़्यादा रन लीक किया। रशीद खान हमेशा की तरह बैटिंग स्पिन जो था उनका बढ़िया रहा, उनका बैटिंग भी बहुत बढ़िया है। फास्ट बॉलर्स अच्छा करते तो यहाँ पे टारगेट शायद कम होता। सेकेंड इनिंग्स की बात करें तो एसआरएच का ओपनिंग फ्लॉप हुआ, पर मिडल ऑर्डर ने बैटिंग अच्छा किया। मनीष पांडे, जैमी बैरिस्टो, इन्होंने हाफ सेंचुरी किया, हमें इनका अच्छा बैटिंग देखने मिला। अब्दुल समाद को इनको थोड़ा जल्दी बैटिंग देना चाहिए, वो नबी के बैटिंग ऑर्डर में बढ़िया रहेंगे। He has the ability, clean strikes लेते हैं, सो उनको यूज़ अच्छे से होना चाहिए। मनीष पांडे को एंड में थोड़ा और एग्रेसिव होना पड़ेगा। उनका लास्ट में बैटिंग इतना खास नहीं था, दो या एक रन में काम नहीं चलता। This was one of the reason कि एसआरएच मैच हारे। एसआरएच को सोचना होगा कि उनका जो बैटिंग ऑर्डर कैसे सेट करना होगा। प्लस केकेआर ने बढ़िया बॉलिंग की in the second innings. Sad to see कि हरभजन को सिर्फ एक ओवर दिया। बाकी रसल की डेथ बॉलिंग काफ़ी अच्छी थी। केकेआर ने यह मैच 10 रन से जीत लिया। आज के मैच के बारे में बात करेंगे तो पंजाब वर्सेस राजस्थान है। वानखेड़े में मैच हो रहा है और बिग रन्स एक्सपेक्टेड है। पंजाब का बैटिंग ऑर्डर देखना होगा। मोस्ट प्रोबेबली राहुल और मयंक ओपनिंग करेंगे। इन्होंने ऑक्शन में मलान, मेरेडिथ, शाहरुख खान अच्छे प्लेयर्स को लिए हैं। मेरे टॉप फॉरेनर्स होंगे for Punjab Kings Gayle, Nicholas Pooran, Jhye Richardson और मेरेडिथ। अर्शदीप सिंह का टैलेंट भी बढ़िया है, देखते हैं उनको लेते हैं कि नहीं। Rajasthan royals की बात करेंगे तो इन्होंने मॉरिस पे इन्वेस्ट किया है, वो कॉस्टलीएस्ट प्लेयर रहे। देखना होगा इनका ओपनिंग। लास्ट टाइम स्टोक्स से कराया था, फुल डिस्ट्रक्शन बैटिंग की थी। बॉलिंग यूनिट के बारे में बात करेंगे तो ये मॉरिस के ऊपर जो है हेविली डिपेंड होगी। जोफ्रा इंजर्ड है तो यंगस्टर्स जो है उनको संभालना होगा। बैटिंग ऑर्डर के बारे में भी बात करेंगे तो यंगस्टर्स जो है इनके मिडल ऑर्डर में, तो it will be challenging. Tewatia इनसे फिनिशिंग की एक्सपेक्टेशंस है। My top foreigners for Rajasthan Royals are Ben Stokes, Jos Buttler, Morris, Mustafizur Rahman. Mustafizur bowling में एट द स्टार्ट और एंड अच्छे रहेंगे, उनके पास अच्छा एक्सपीरियंस है, वो कटर्स, यॉर्कर्स अच्छे से यूज़ करते हैं और स्लो बॉल भी। सो दैट्स इट गाइस. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना अगर आपने नहीं किया है तो। तो मिलते हैं जल्द नए वीडियो में। Thank you.